हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है राजन कुमार एंड आप देख रहे हैं Rajan academy of Education. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे तीन आसनों के बारे में और ये वीडियो पार्ट सिक्स है, chapter number three physical education class twelfth का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम लोग देखेंगे तीन आसनों के बारे में। एक है Mandukasana, ठीक है, और Salabhasana, और है एक Supta-vajarasana, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Mandukasana में देखना ये है कि जो Mandukasana है ये दो संस्कृत शब्दों से मिलकर बना है, मंडूक और आसन, ठीक है। मंडूक का मतलब होता है मेंढक यानी कि फ्रॉग, और आसन का मतलब तो आप लोगों को पता ही है कि योगा का पोस्चर, ठीक है। तो in the last stage of its practice the body starts looking like a frog. जब हम इस uh, इसको प्रैक्टिस करते हैं और जब इसकी जो लास्ट स्टे स्टेज होती है, ठीक है, Mandukasana की, तो ये बिल्कुल हमारी जो बॉडी है वो एक तरीके के मतलब एक तरीके से फ्रॉग की तरह दिखती है, ठीक है। इसीलिए इसका नाम जो है वो Mandukasana रखा गया। इसकी अगर हम रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं तो एब्डोमिनल ऑर्गन्स जो है हमारे वो मजबूत बनते हैं, ठीक है, उनको मसाज मिलता है और जो भी एक्सेस फैट होता है हमारे एब्डोमेन में या पेट पर, ठीक है, तो वो रिमूव होता है। अच्छा, इसका Procedure क्या है सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं। First of all, sit comfortably on a yoga mat और अ कंफर्टेबल मैट, यानी कि सबसे पहले हम लोगों को कोई योगा मैट या कंफर्टेबल मैट या चटाई पर जो है बैठ जाना होता है कंफर्टेबली, ठीक। फिर कुछ सांस हमें लेनी है, ठीक, डीप ब्रीथ लेनी है, लंबी सांसें लेनी है ताकि हमारी बॉडी रिलैक्स हो जाए। और उसके बाद हमें बज ब्राजासन में बैठ जाना है, ठीक है, या सॉरी यहाँ पर लिखा है ब्राजासन या वज्रासन जो भी है, ठीक है, तो विराजासन में बैठ जाना है। फिर now make a fist in which your thumb is inside the fist, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एक मुट्ठी बनानी है, ठीक है, जिसमें हमें अपना uh, जो थंब है वो होना चाहिए मुट्ठी के अंदर, ठीक। अब क्या करना है, now place your fist in the centre of the navel. अब नाभि के बीच में हमें अपनी मुट्ठी रखनी है, ठीक, और एक लंबी सांस लेनी है। अब जब सांस छोड़ते समय आगे को थोड़ा सा झुकना होता है और अप्लाई करना है ज़्यादा प्रेशर, ठीक है, नाभि की तरफ। और now make sure that your chest is touching your thighs. अब ये देखना है, ये तय करना है कि जो आपका चेस्ट है वो आपके थाइज को टच कर रहा है, ठीक। The focus of your eyes should be in front. आपका जो आंखों का जो फोकस है वो सामने होना चाहिए। Stay in this state for two three minutes. दो से तीन मिनट में दो से तीन मिनट इसी स्टेज में रहना है, ठीक है, इसी स्टेज में रहना है। और इसके बाद जो है जब इस पोज को आप कर रहे हो, ब्रीद इन, अंदर सांस लेनी है और बाहर सांस छोड़नी है, ठीक है। जब आप ऐसा कर रहे हो, when you leave this pose, ठीक, और देखिए जब आप इस पोज को कर रहे हो तो अंदर सांस लेनी है और फिर ठीक है, and out for a while, थोड़ी देर के लिए आप लोगों को अंदर सांस लेनी है फिर बाहर छोड़नी है, ठीक।
When you leave this pose take a long breath. और देखिए मतलब कि जब आप पोज कर रहे हैं तब तो नॉर्मली जैसे आप सांस ले रहे हैं लीजिए, और जब आप इस पोज को छोड़ें, ठीक है, जब आप इस पोज को कंप्लीट कर लें या छोड़ें तो एक लंबी सांस लेते हुए छोड़ना है, ठीक। Now take a long breath and come into Vajrasana, ठीक है। अब वज्र आसन में आ जाना है। अब now repeat this process three to five times, और इस प्रोसेस को तीन से पाँच बार आप लोगों को रिपीट करना है, ठीक है। इमेज में जैसा कि दिखाया गया आप लोग दोबारा देख लीजिएगा इमेज, ठीक है, एक बार और देख लेते हैं। इस तरीके का ये आसन रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब इसके बेनिफिट्स क्या हैं, हमने Procedure पढ़ लिया है, ठीक। Procedure आप लोग देख सकते हैं, हमने पढ़ लिया है। अब Procedure का मतलब तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि इस, इस आसन को कैसे परफॉर्म करना है। तो बेनिफिट्स क्या हैं इसके देख लेते हैं। बेनिफिट्स ये जो है हमारे जो एब्डोमिनल मसल्स होते हैं, पेट के पास के जो भी मसल्स होते हैं, ठीक है, उनकी जो फंक्शन है उनका प्रॉपर कर देता है, ठीक। हमारा जो वेट होता है उसको प्रॉपर करता है, वेट कंट्रोल में बहुत सहायक होता है ये। और जो भी लोग वेट कम करने का सोचते हैं वो इस आसन को परफॉर्म कर सकते हैं। इससे फ्लेक्सिबिलिटी और मोबिलिटी जो है घुटनों की और एंकल के जॉइंट्स की बढ़ती है, ठीक है। और ये हमारे शोल्डर्स को और, और एब्डोमिनल मसल्स को काफ़ी हेल्प देता है उनको टोन में रखने में, ठीक है। रेगुलर प्रैक्टिस अगर इस आसन की करते हैं तो इससे क्या है, हमारे लंग्स की कैपेसिटी बढ़ती है। फिर beneficial in gas, constipation and indigestion in the stomach. अगर पेट में कोई भी समस्या है, जैसे कॉन्स्टिपेशन है, ठीक है, पेट से जुड़ी समस्या, या फिर अपच है यानी कि इंडाइजेशन है जिससे खाना हजम नहीं हो रहा या गैस की प्रॉब्लम है, उसमें भी काफ़ी सहायता प्रदान करता है ये आसन, ठीक है। मेक्स the back strong, आपकी जो रीढ़ की हड्डी है वो भी मजबूत बनाता है। It can be practised to relieve stress, anxiety and depression. Anxiety और डिप्रेशन को कम करता है ये, स्ट्रेस को कम करता है, ठीक है। कॉन्ट्राइंडिकेशंस देख लेते हैं इसके, या कॉन्ट्राडिक्शंस जो भी है। पेशेंट्स जो भी uh, ऐसे पेशेंट्स हैं uh, जो बैक पेन या हार्ट प्रॉब्लम से uh, सफ़र कर रहे हैं, ठीक है, या कोई भी एब्डोमिनल सर्जरी हुई है तो उनको ये प्रैक्टिस नहीं करना है, ठीक है, ये आसन पर परफॉर्म नहीं करना है। और इसको आप तब भी ना करें जब आपके कोई स्टमक में यदि अल्सर वगैरह है तो भी ना कीजिए इस आसन को, ठीक है। Do not put maximum strain on your stomach, ठीक है। तो अल्सर वगैरह है तो तो नहीं करना है आप लोगों को ये आसन, ठीक है। जिसको भी प्रॉब्लम है, स्टमक में कोई अल्सर है, कोई दिक्कत है, तो इस आसन को परफॉर्म नहीं करना है। और do not put maximum strain on your stomach, ज़्यादा खिंचाव या ज़्यादा स्ट्रेन या इसमें जो है स्टमक के ऊपर नहीं डालना है, ज़्यादा खिंचाव नहीं डालना है स्टमक पर। Do not do it if you have high blood pressure, insomnia and migraine. अगर माइग्रेन की प्रॉब्लम है, नींद ना आने की बीमारी है, या फिर ब्लड प्रेशर हाई रहता है तो इस आसन को ना करें, ठीक है। Knee pain patients should avoid it. जिसके भी घुटनों में दर्द होता है वो इस आसन को ना करें। प्रेग्नेंट वुमेन को भी इस आसन को परफॉर्म नहीं करना है, ठीक है। तो ये रहे कॉन्ट्राइंडिकेशंस और फिर बेनिफिट्स, और यहाँ पर हैं Procedure, और हमने इसके बारे में तो पढ़ ही लिया कि Mandukasana है क्या। तो स्टूडेंट्स I hope आप लोगों को ये तो समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट आसन की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट आसन हमारे पास है Salabhasana, ठीक है। Salabhasana जो है इसको करते समय क्या होता है कि जो शेप होती है बॉडी की वो एक तरीके से टिड्डे की तरह, यानी कि लोकस्ट इंसेक्ट जो होता है, ठीक है, एक तरीके का लोकस्ट जो है एक कीड़ा है, ठीक है। तो ये जो है इसकी तरह हमारी कुछ बॉडी की शेप दिखती है जब हम Salabhasana करते हैं, तो इसीलिए इसको Salabhasana कहा गया है। सलभ Salabhasana जो है वो लोकस्ट पोज कहते हैं इसको, ठीक है। लोकस्ट की तरह पोज बन जाता है अगर आप लोग देखें सही से। और इमेज जो है मैं आप इसमें अपलोड कर दे रहा हूँ, आप लोग प्लीज़ देख लीजिएगा। Procedure क्या है, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि पेट के बल लेट जाना है और put the fingers of both the hands close to the waist by making fist, मुट्ठी बनाते हुए, ठीक है, जो फिंगर्स हैं दोनों हाथों की वो अपनी कमर के पास में रखनी है। Then gradually filling the chest and head with the hands on the ground, ठीक है। और ग्रेजुअली क्या करना है, चेस्ट को, ठीक है, और जो हेड है आपका, ठीक है, तो उसको एक तरीके से बिल्कुल ज़मीन से लगाना है अपने हाथों की मदद से, हाँ ठीक है, चेस्ट को और हाथों को, सॉरी चेस्ट को और हेड को, ठीक है, ज़मीन की तरफ ले जाना है ग्राउंड पर, ठीक। Keep one leg at the height of one and half hands as much as possible. तो एक लेग जो है आपका, ठीक है, उसको लगभग एक या ए, मतलब डेढ़ हाथ के बराबर, ठीक है, डेढ़ हाथ के बराबर इतना ऊंचा ले जाना है, ठीक है, जितना पॉसिबल हो। If you when if you want to exhale, अब आपको जब अब सांस छोड़नी है, ठीक है, then slowly keep the foot on the ground, और धीरे धीरे ग्राउंड पर जो है फुट को लाना है। एंड do laxative slowly, ठीक है, धीरे धीरे करना है इस प्रक्रिया को। Similarly lift the other leg then lift both the legs, और दूसरा लेग भी आप लोगों को क्या करना है, लिफ्ट करना है ऐसे ही, और दोनों फिर क्या करना है, दोनों लेग्स को एक साथ लिफ्ट करना है, ठीक है, इस तरीके से रहेगा। और इसका जो इमेज है आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। बेनिफिट्स क्या हैं इसके, देखिए इससे क्या होता है, जो थाई, ठीक है, स्टमक, आर्म्स, ठीक, हमारा जो पेट होता है, हमारा जो हाथ होते हैं और थाइज जो होते हैं वो काफ़ी बेनिफिट उनको मिलता है, ठीक। The intestines of the stomach become strong, ठीक है, जो आंतें होती हैं स्टमक की वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन जाती हैं। All types of abdominal disorders are removed, जो भी एब्डोमिनल डिसऑर्डर्स हैं वो रिमूव हो सकते हैं इससे, ठीक है। ये जो आसन है वो हमारी स्ट्रेंथ और फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाता है हमारी बैक की, ठीक है, यानी कि हमारी रीढ़ की हड्डी की। अच्छा, कॉन्ट्राइंडिकेशंस देख लेते हैं। आ, ये जो आसन है हमें तभी करना चाहिए जब हम मॉर्निंग में फ्रेश होने के बाद, डेफिकेशन के बाद, ठीक है, पॉटी वगैरह जब हम जाएं उसके बाद ही हमें ये आसन करना चाहिए, खाली पेट करना चाहिए, ठीक है। To perform this asana we should वेयर लूज क्लोथ्स, और हल्के कपड़े पहनने हैं, लूज़ क्लोथ्स पहनने हैं, ज़्यादा टाइट क्लोथ्स ना हो, ठीक है, uh, हल्के और लूज़ क्लोथ्स होने चाहिए। It should be done slowly, और धीरे धीरे इसको प्रैक्टिस करना है एकदम। Do not practice it on one hand, एक हाथ पर प्रैक्टिस नहीं करना, ये ध्यान रखना आप लोग, वरना हाथ में मोच वगैरह आ सकती है, ठीक है। We should do yoga in a place where there is good fresh air, ठीक है, गुड एंड फ्रेश एयर जहाँ पर हो, अच्छी और ताज़ी हवा जहाँ पर हो वहाँ पर आप लोग कीजिएगा, ठीक है, इस आसन को। तो I hope आप लोगों को ये वाला जो Salabhasana है, ठीक है, ये भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये आसन Salabhasana का हमने आ, उसके बारे में जाना, ये लोकस्ट पोज कहलाता है, ठीक है, लोकस्ट की तरह आकृति बन जाती है, बॉडी की शेप बन जाती है। और Procedure हमने इसका पढ़ा, बेनिफिट्स इसके पढ़े, ठीक है, और कॉन्ट्राइंडिकेशंस भी पढ़े। अब हम लोग जो है नेक्स्ट आसन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आसन हमारे पास है सप्त वज्र आसन, ठीक है। सप्त सप्त वज्र आसन जो है एक तरीके का एडवांस वर्जन ही है वज्र आसन का, ठीक है, जैसे कि आप लोग इमेज में देख सकते हैं। Procedure क्या है इसका, देखिए सबसे पहले वज्र आसन में बैठ जाना होता है और अपने जो दो दोनों पैर हैं, ठीक है, वो बिल्कुल ओपन रखने हैं। Now hold your ankles with both your hands, अपनी एड़ियों को अपने हाथों से होल्ड रखना है, ठीक है, आ, पकड़े रखना है। Keeping both the elbows on the ground, दोनों कोहनियों को ग्राउंड पर रखना है। Put the waist on the ground as well, ठीक है, कमर बिल्कुल ग्राउंड से टच होनी है, जैसा कि इमेज में देख सकते हैं आप लोग, ठीक। एंड इमेज में जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। फिर इसमें जो बताया गया है keep the knees knees together, ठीक है, घुटने जो हैं वो इकट्ठे रखने हैं, ठीक है, एक साथ रखने हैं। और ब्रीथ इन, अंदर सांस लेनी है और प्रेशर बनाना है हेड की तरफ, ठीक है, towards the head with both hands, दोनों हाथों से, ठीक। इंटरलॉक बोथ हैंड्स, दोनों हाथों को इंटरलॉक कर देना है और uh, उनको सर के अंडर uh, रखना है, ठीक है, सर के अंदर uh, मतलब सर के अंडर रखना है, मतलब सर के पीछे रखना है, uh, हम कह सकते हैं, जैसा कि इमेज में देख सकते हैं। थोड़ी सी अगर लैंग्वेज में आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा इमेज को देखिएगा, ठीक। I hope आप लोगों को जो मैं समझा रहा हूँ वो समझ में आ रहा होगा। फिर इसके बाद क्या करना है कि एक बार मैं फिर से बता देता हूँ थोड़ा सा। इंटरलॉक बोथ the hands, दोनों हाथों को इंटरलॉक कर देना है और keep them under the head, ठीक है, सर के बिल्कुल जो है अंडर रखना है। Stay in this position for a while, थोड़ी देर के लिए इस पोजीशन में रहना है। उसके बाद क्या करना है, grabbing the ankle grabbing the ankle and taking the support of the right elbow, सीधे हाथ की जो एल्बो है उसका सपोर्ट लेते हुए आपको क्या करना है, ग्रैब करना है एंकल को, ठीक, एड़ी को ग्रैब करना है किसमें, ठीक है। और फिर आपको क्या करना है, वज्र आसन में आ जाना है। ये जो सप्त वज्र आसन है, ठीक है, Practice Supta Vajrasana as per your convenience. अपने अकॉर्डिंग आप लोगों को करना है, जैसा आप लोगों को कन्वीनियंस रहे, ठीक है। You repeat this asana two to three times, दो से तीन बार इस आसन को आप लोगों को रिपीट करना है। चलिए आज सबसे पहले हम लोग इसको देख लेते हैं, इसके हमने Procedure पढ़ लिया है, बेनिफिट्स देख लेते हैं क्या क्या है। देखिए आप लोग एग्जाम में इसी तरीके से लिखिएगा, आप लोगों को काफ़ी अच्छे मार्क्स मिलेंगे। और जो तरीका है आप लोगों का अच्छा होना चाहिए लिखने का, और आप लोग हो सके तो इमेज भी ड्रॉ करें अगर उसमें बोला गया है, ठीक है, इमेज ड्रॉ करने के लिए। This asana strengthens the body, the whole body by circulating blood from the thumb to the head. देखिए सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है ब्लड का, ठीक है, इस आसन को करने के लिए uh, करने से ये बेनिफिट है इसका। बॉडी फैटिग यानी कि बॉडी का जो भी थकान है वो रिमूव हो जाता है, और जो रीढ़ की हड्डी है या कमर है वो फ्लेक्सिबल बन जाती है, और चेस्ट जो है वो चौड़ा हो जाता है, ठीक है। It is very beneficial in respiratory diseases. अगर अस्थमा जैसी प्रॉब्लम्स है या फिर रेस्पिरेटरी से रेस्पिरेशन से यानी कि रेस्पिरेटरी डिजीज़ कोई भी है, ठीक है, सांस लेने में कोई इशू है, सांस से जुड़ी हुई कोई भी बीमारी है, तो उसमें ये काफ़ी मददगार साबित होता है। It is also beneficial in throat diseases like tonsils. देखिए टॉन्सिलिट्स आप लोगों ने सुने होंगे, टॉन्सिलाइटिस, ठीक है, टॉन्सिल्स हो जाते हैं, तो उसमें भी ये काफ़ी, जैसे जो होता नहीं है गले में टॉन्सिल्स हो जाते हैं, ठीक है, उनमें काफ़ी बहुत ज़्यादा सहायता प्रदान करता है उनको ठीक करने में ये। If it is practice from childhood then there can be no asthma disease. अगर इसको हम नेचुरल, uh, हम एक तरीके से चाइल्डहुड यानी कि बचपन से ही इस आसन को परफॉर्म करते हैं तो अस्थमा नहीं होता है। The fat of abdomen, waist and buttocks is reduced and body becomes that attractive. ठीक है, जो एब्डोमेन का पेट के पास की चर्बी है, जो कमर के पास की चर्बी है, या फिर जो नितंब होते हैं बटक्स के पास की चर्बी है, तो वो कम होती है इससे, और बॉडी जो है वो अट्रैक्टिव बन जाती है। कॉन्ट्राइंडिकेशंस देख लेते हैं क्या क्या कॉन्ट्राइंडिकेशंस हैं। If you are having trouble moving your back while doing this asana then do not put too much stress on your body. अब जैसे मान लीजिए अगर आप लोग जो इसके बैक, मतलब जब हम ये आसन परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, और अगर बैक में दर्द हो रहा है, ठीक है, बैक में दिक्कत आ रही है, रीढ़ की हड्डी में दिक्कत आ रही है, ठीक है, हमारे शरीर के जो रीढ़ की हड्डी है उसमें अगर दिक्कत आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, उसको उसमें खिंचाव ज़्यादा महसूस हो रहा है, तो इस आसन को मत कीजिएगा, ज़्यादा स्ट्रेस मत डालिएगा बॉडी पर, ठीक है। Avoid doing this asana even if you have pain in your knees और एनी काइंड ऑफ इंजरी। अगर घुटनों में दर्द है या फिर कोई भी तरीके की कोई इंजरी हुई है घुटनों से जुड़ी हुई, ठीक है, या तो आप लोगों को ये आसन परफॉर्म नहीं करना चाहिए, ठीक है। फिर है people who have back pain avoid this avoid avoid doing this asana. अगर बैक पेन है तो भी इस आसन को मत कीजिएगा। Avoid doing this asana even if you have pain in your hips और have any kind of injury, ठीक है। अगर मान लीजिए हिप्स में uh, कोई भी इशू है, ठीक है, avoid doing this asana if you have pain in your hips. Hips में अगर कोई पेन है, ठीक है, या कोई भी इंजरी है, ठीक है, कोई दिक्कत हो गई थी या, तो ऐसे में ये इस आसन को परफॉर्म नहीं करना चाहिए, ठीक है।
तो नेक्स्ट जो है avoid doing this asana even if you have stomach problems. अगर पेट से जुड़ी हुई कोई प्रॉब्लम्स है तब भी आप लोगों को ये आसन परफॉर्म नहीं करना है। Do not do this immediately after eating food. खाना खाने के तुरंत बाद इस आसन को परफॉर्म ना करें। Don't do it in back pain, और जब बैक पेन हो रहा हो तो प्लीज़ इसको मत कीजिएगा, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। If you do it for the first time then take advice from a yoga guru. ठीक है, एक योगा गुरु ज़रूर होना चाहिए इस आसन को परफॉर्म करते समय यदि आप इसे पहली बार परफॉर्म कर रहे हैं तो। ठीक है, तो जैसा कि मैंने बताया ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि avoid doing this asana even if you have pain in your hips. अगर हिप्स में भी दर्द है या फिर जो है कोई भी इंजरी है, चोट वगैरह है हिप्स में, तो आप लोगों को ये आसन परफॉर्म नहीं करना है। सो I hope आप लोगों को ये तीनों आसन जो है मैंने बताए समझ में आ गए होंगे। ठीक है, और आप लोगों को जो है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी मदद मिली होगी। तो प्लीज़ अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कॉमेंट कीजिए। मैंने पूरी कोशिश की है कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए, और फिर भी अगर कोई इशू आप लोगों को लगता है समझने में दिक्कत हो रही है तो आप लोग प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा। व्हाट्सएप नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और यदि व्हाट्सएप नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में नहीं दिया है तो फिर आप लोग W W W dot Rajan academy dot com पर भी जा सकते हैं। ठीक है, तो वहाँ पे आप लोगों को इससे जुड़े हुए सारे आ, जो भी है वीडियोस भी मिल जाएंगे। ठीक है, और कोशिश कर रहा हूँ मैं रेगुलर जो भी आर्टिकल्स हैं इससे जुड़े हुए वो अपलोड करने की वेबसाइट पे। So thank you so much for watching this video. Thank you.